जैसा कि आप लोगों को पता है, हम लोग लगभग 450 क्वेश्चन के साथ पूरे Biology का रिवीजन करने वाले हैं। सभी के सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है जो भी आपको यहाँ पे बताया जा रहा है। तो इस तरह से पहला टेस्ट में आप लोगों को बताया गया था कि 120 क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, जिसमें से 30 क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर चुके थे, जो कि छोटे छोटे वीडियो थे। अब हम लोग यहाँ पे थोड़ा वीडियो जो है वो लंबा बनाएंगे और प्रयास करेंगे कि जल्द से जल्द ये सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको उपलब्ध करा दिया जाए। और क्वेश्चन जो है पीडीएफ के रूप में, सारे टेस्ट का जो क्वेश्चन है वो एक ही बार हम पीडीएफ के रूप में डाल देंगे। टेलीग्राम चैनल से आप उसको प्राप्त कर सकते हैं, उसको आप बना के रहिए, फिर जैसे जैसे वीडियो अपलोड होते जाएगा वैसे वैसे जो है आप उसका आंसर चेक कर लीजिएगा। तो चलिए देर ना करते हुए आज यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन नंबर 31 से देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 31 क्या कहता है। तो देखते हैं 31 तक पहुँचते हैं। पिछला क्वेश्चन उम्मीद करते हैं आप देख चुके होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो टाइम निकाल के देख लीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सारे क्वेश्चन अगर science के जो बचे हुए दिन हैं उसमें आप कर करके गए तो उम्मीद है कि आप 15 प्लस क्वेश्चन तो आराम से बना लीजिएगा। कहीं ना कहीं कोई ना कोई क्वेश्चन रिलेट कर ही जाएगा अगर आप डिटेल पढ़े हुए हैं और उसके बाद ये क्वेश्चन को देख रहे हैं तो। तो चलिए यहाँ पे हम लोग यहाँ पे देखते हैं 31 क्वेश्चन क्या बोलता है। डार्विन द्वारा प्रस्तुत प्राकृतिक वर्णवाद निम्नलिखित में किस पर आधारित है? ओवर प्रोडक्शन पे है, struggle struggle for existence and variation पे है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है, उपयुक्त सभी है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अभी कुछ जो प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे अभी आने वाले है ना 5-10 प्रश्न जो मिलेंगे वो एक टॉपिक से रिलेटेड है, जो कि Biology का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक माना जाता है और कभी-कभी लोग जो है इसको पढ़ते नहीं है, जो कि टॉपिक है जैव विकास। तो हम जो है 1-2 मिनट में आपको ये जैव विकास बता देते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है इस टॉपिक को छोड़ देते हैं और अभी सारे क्वेश्चन जो है वो इसी से रिलेटेड है। तो अगर ये चीज़ हम यहाँ पे आपको बता देंगे तो जो भी क्वेश्चन आपको अभी बताया जाएगा बहुत ईजी वे में आपको याद हो जाएगा। तो जैव विकास नाम से ही पता चलता है कि जीवन का विकास जो है वो पृथ्वी में किस तरह से हुआ है, वो चीज़ यहाँ पे आपको बताने का प्रयास किया है। तो अब हम अगर झारखंड का अगर वीडियो देख रहे होंगे, डिटेल वीडियो जो कि अभी आना बंद हो गया है, तो आपका रीज़न पता होगा कि अभी सीजीएल का एग्जाम इतना करीब आ गया है, तो हम लोग सोच रहे हैं कि अभी जो आपका टेस्ट वाला पार्ट है उसको जल्दी ख़त्म कर दिया जाए, फिर डिटेल वाला जो है वो हम लोग बाद में अपलोड करेंगे जैसे टाइम मिलेगा। तो यहाँ पे आपको बताया, वहाँ पे भी बताया गया था कि कैसे यहाँ पे मानव की उत्पत्ति के बारे में अलग-अलग थ्योरी दिया गया है या जीव की उत्पत्ति के बारे में अलग-अलग थ्योरी दिया गया है। तो उन्हीं थ्योरी में से कुछ थ्योरी को यहाँ पे Biology में आप लोगों को पढ़ाया जाता है, जिसमें से यहाँ पे बेसिक कुछ है जिससे क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हम आपको बताने का प्रयास करते हैं। तो ज़्यादातर लोग जो हैं या सर्वमान या ज़्यादातर लोग जो मानते हैं कि पृथ्वी की उत्पत्ति जो होता है 4.4 अरब साल पहले हुआ है, ये आपको बताया गया है। और इस तरह से बहुत सारी यहाँ पे परिकल्पनाएं दी गई हैं यहाँ के जैव विकास के संबंध में कि किस तरह से जीवन का यहाँ पे उद्भव हुआ, जिसमें पहला जो परिकल्पना या हाइपोथेसिस होता है, देखिए हाइपोथेसिस जो होता है ना या परिकल्पना, वो सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, इसीलिए इसका नाम दिया गया है परिकल्पना। तो इस तरह से यहाँ पे सबसे पहला जो परिकल्पना था वो है भौतिकवाद या पदार्थवाद, जिसको मटेरियलिस्टिक थ्योरी के नाम से जानते हैं। आपको बस इतना याद रखना है कि ये थ्योरी किसके द्वारा दिया गया है, अलेक्जेंडर इवानोविच ऑर्फन करके, इवानोविच ऑर्फन करके है।
इस तरह से ये नाम आपको याद कर लेना है। और ये जो अपना थ्योरी देते हैं वो किस किताब में दिए हैं, तो ये दिए हैं ओरिजिन ऑफ लाइफ करके एक इनका किताब है, उनमें ये सारा चीज़ बताए हैं। इसका जो मेन कॉन्सेप्ट है वो क्या है, क्योंकि कभी-कभी कॉन्सेप्ट से भी पूछता है कि इस थ्योरी में क्या कहा गया है, अभी आपको क्वेश्चन में दिखेगा भी। तो इनका थ्योरी बोलता है कि जो प्रारंभिक जीव है उसका उत्पत्ति आज से लगभग चार अरब साल पहले आदि सागर के जल में न्यूक्लियोप्रोटीन्स यानी वायरस के कणों के रूप में यहाँ पे हुआ था। वायरस क्या होता है, यानी कि वायरस, विषाणु और जीवाणु, उसका विशेषता आप लोग जरूर पढ़े होंगे कि ये जो होता है आरएनए का बना हुआ होता है, बहुत ज़्यादा ये डेवलप नहीं होता है, सजीव और निर्जीव के बीच का एक कड़ी होता है वायरस। तो इस तरह से वायरस बने होंगे जो कि परपोषी होंगे, हेट्रोट्रॉप्स होंगे और अवायवीय होंगे, एनारोबिक थे। इस तरह से ये सबसे मेन बात था इस ओरिजिन ऑफ लाइफ के किताब में, जो कि अलेक्जेंडर इवानोविच ऑर्फन के द्वारा लिखा गया था। आगे बोलते हैं कि 3.8 अरब साल पहले प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं रूपी आदि जीव बने, यानी कि यहाँ पे अब वायरस से यानी कि जो सजीव और निर्जीव के बीच का कड़ी था, जैसे पहले तो सभी निर्जीव थे, अब निर्जीव से क्या आ गया, सजीव की ओर बढ़ रहे हैं, तो सजीव और निर्जीव के बीच का कड़ी जो होता है वही होता है विषाणु। अगर आप थोड़ा बहुत पढ़े होंगे तो आपको पता होगा। अब सजीव बन गए तो सजीव में जो सबसे पहला और बेसिक जो जीव होता है उसको हम लोग बोलते हैं प्रोकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, अब जब कोशिका पढ़िएगा तो वहां बताया जाता है कि वैसे सेल जो कि बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं है उसको हम लोग बोलते हैं प्रोकैरियोटिक। उसमें आपको बहुत सारे अंग जो ऑर्गन है वो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन वहीं यूकैरियोटिक में जाइएगा तो फुल्ली डेवलप्ड आपको सेल देखने को मिलेगा, वहाँ पे सारा ऑर्गन आपको मिलता है। तो इस तरह से यहाँ पे सबसे पहले अनडेवलप्ड जीव बनेंगे जिसमें बहुत ज़्यादा जटिलता नहीं पाया जाएगा, बहुत ही सरल सिंपल कॉम्प्लेक्स सिंपल से वो जीव होंगे। तो इस तरह से ये प्रोकैरियोटिक जीव यहाँ पे बने जो कि परपोषण तथा बाद में स्वपोषण का ना कार्य जो है ये प्रारंभ करते हैं। मतलब शुरुआती में ये परपोषी थे, दूसरे पे निर्भर करते थे, बाद में खुद भी बनाना यहाँ पे शुरू करते हैं। तो प्रोकैरियोटिक में अगर क्लासिफिकेशन आप पढ़िएगा किंगडम में तो वहाँ पे आता है मोनेरा। अगर आप लोग पढ़े होंगे Biology तो आपको ये बात जो अभी हम आपको बता रहे हैं वो समझ में आ रहा होगा। उसके बाद ये स्वपोषी आते हैं। स्वपोषी में भी सबसे पहला जो जीव आता है वो कौन आता है, नील हरित शैवाल। और शैवाल जो आते हैं वो अलग अलग कैटेगरी में आपको पढ़ने को मिल जाएंगे, आपको प्रोटिस्टा में भी देखने को मिल जाएगा और प्लांटी में भी आपको नील हरित शैवाल जो है वो पढ़ने को मिलता है। आगे यहाँ पे बोलता है इन्हीं का थ्योरी जो है द ओरिजिन ऑफ लाइफ में जो बताए थे उन्हीं के थ्योरी के अनुसार बोलता है कि दो अरब साल यहाँ पे आते आते ये जो प्रोकैरियोटिक थे वो डेवलप होकर यूकैरियोटिक में आ जाते हैं। कहने का मतलब है शुरुआती समय जो है वो अनडेवलप्ड जीव रहेगा, बहुत ही सिंपल सा जीव रहेगा। धीरे धीरे ये डेवलप होते जाते हैं, मोनेरा, प्रोटिस्टा, है ना, फंजाई हो गया, प्लांटी हो गया, एनिमेलिया हो गया, इस तरह से हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं और इसी तरह से सारा जीवों का डेवलपमेंट हुआ है। ये ओरिजिन ऑफ द लाइफ का बेसिक चीज़ यहाँ पे आपको बता दिया गया है। तो हो सकता है कभी सवाल में पूछेगा तो ये याद रहिएगा रखिएगा, है ना। तो इस तरह से यहाँ पे ये दिया गया। इसी तरह से यहाँ पे एक और थ्योरी दिया गया परिवर्तन के साथ अवतरण। ये बोलता है निम्न कोटि के जो भी सरल जीव थे, अभी यहाँ पे आपको जो बताया गया वो कर्मिक प्रवर्तन द्वारा विकसित और जटिल जीवों की उत्पत्ति ही जैव विकास कहलाता है। कहने का मतलब वो शुरू में सिंपल सा जीव था, सिंपल सा वो यहाँ पे है ना जीवन था वो धीरे धीरे जटिल होते गया और जटिल होते होते इस तरह से कॉम्प्लेक्स आपको पूरा जीवमंडल देखने को मिलता है। इसी तरह से लैमार्क जो है वो अपना है ना थ्योरी देते हैं जिसको लैमार्कवाद के नाम से जानते हैं। जॉन बैप्टिस्ट लैमार्क थे यहाँ पे आपका ये फ्रांस के फ्रेंच फ्रांस के सॉरी फ्रांस के ये रहने वाले थे। तो इस तरह से इनका जो यहाँ पे सिद्धांत दिया गया वो सिद्धांत क्या था, उपार्जित लक्षणों की वंशगति। अभी आपको लग रहा होगा कि क्वेश्चन सॉल्व करने की जगह ये बेसिक क्यों बता रहे हैं, अभी समझ में आएगा क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो डायरेक्ट इसी से रिलेटेड है। तो हमको लग रहा है सबका एक्सप्लेनेशन बताने से अच्छा है कि एक बार थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन एक ही साथ आपको बता दिया जाए और बाकी सारी क्वेश्चन सारे क्वेश्चन का आंसर आपको बता के हम उसको पार कर देंगे। तो टाइम आपका उतना ही लगना है, चीज़ों को थोड़ा सा हम रिवाइज करवा रहे हैं, तो ये लगा हमको इंपॉर्टेंट तो हम आपको बता रहे हैं। उपार्जित लक्षणों की वंशागति यानी कि इनहेरिटेंस एक्वायर्ड कैरेक्टर्स कैरेक्टर्स, तो आपको याद रखना है कि ये जो है लैमार्क के द्वारा दिया गया था। इसका सिद्धांत छपा था 1809 की पुस्तक में जिसका नाम था फिलोसॉफी जियोलॉजिक। तो आपका सबका किताब का नाम याद रखना है कि किसके द्वारा कौन सा किताब लिखा गया था। इसका जो धारणा है यानी थ्योरी है उसके अनुसार क्या होता है, अधिक प्रयोग किए जाने वाले अंग जो होते हैं वो सुदृढ़ और सुविकसित होते हैं। कहने का मतलब है वो मजबूत होता है। जैसे कि होता है ना कि हम जिस हाथ का प्रयोग ज़्यादा करते हैं, अगर बायां हाथ का प्रयोग कीजिएगा तो बायां हाथ आपका मजबूत हो जाता है, अगर वहीं आप दाहिने हाथ का प्रयोग कीजिएगा तो दाहिना हाथ मजबूत हो जाता है। कहने का मतलब जिस अंग का प्रयोग आप ज़्यादा कीजिएगा उसका यहाँ पे आपका फिलोसफी जियोलॉजिक जो जियोलॉजिक करके है, <clears throat> सॉरी माफ़ कीजिएगा कुछ कारणवश यहाँ पे पॉज लेना पड़ा था। <clears throat> आगे यहाँ पे हम लोग देखते हैं, इस धारणा के अनुसार आपको हम बता रहे थे कि अधिक यहाँ पे प्रयोग किए जाने वाले जो अंग है वो सुदृढ़ और सुविकसित होते हैं। मतलब कहने का मतलब है जिस भी अंग का हम ज़्यादा प्रयोग करते हैं, जिसमें आपको राइट और लेफ्टी का हम बात कर रहे हैं, लेफ्ट हैंड का जो प्रयोग ज़्यादा करता है वो लेफ्ट हैंड उसका जो ताकत होता है उसमें ज़्यादा होता है। वहीं पे राइट हैंड जो यूज करता है ज़्यादा उसका राइट हैंड ज़्यादा होता है। कहने का मतलब है जिस भी अंग का आप ज़्यादा प्रयोग करने लग जाते हैं वो चीज़ जो है आपका बहुत ही मजबूत हो जाता है, सुदृढ़ हो जाता है, सुविकसित हो जाता है। यही चीज़ ये बताना चाह रहे थे। वे अंग जिसका प्रयोग कम हो जाता है वो धीरे धीरे विलुप्त हो जाता है। जैसे कि कहा जाता है कि इंसान जो था बंदर था, पूंछ का कोई यूज नहीं होने लगा, तो धीरे धीरे वो क्या हो गया, विलुप्त हो गया, वो थी हो गया। और उसी तरह से जिराफ है, जिराफ जो है ऊंची पेड़ के है ना जो पत्ते हैं उसको वो खा रहा था, तो इसके कारण गर्दन हमेशा ऊंचा करता था, तो ये जो है धीरे धीरे इसका गर्दन जो है लंबा हो गया। ये सब थ्योरी दिया गया है लैमार्क के द्वारा। फिर है डार्विन के द्वारा यहाँ पे दिया गया है। डार्विन जो है वो इंग्लैंड के जैव विकासविद थे और इसका जो थ्योरी है ये नाम सुने भी होंगे, बहुत ही कॉमन है और बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये सवाल पूछा भी गया है। The theory of natural selection इनका सिद्धांत है और इसकी जो व्याख्या है, इसका जो डिटेल एक्सप्लेनेशन है वो किस बुक में मिलता है, on the origin of species. यहाँ तक पूछा जाता है कि ये कब छपा था, तो 1989 में, सॉरी 1859 में ये छपा था और छपते ही कहा जाता है बहुत ज़्यादा इसका किताब का आपका क्या हुआ था, सेलिंग हुआ था, कहने का मतलब one of the best seller के तौर पे उस समय जाना जाता था। On the origin of species. यह सिद्धांत निम्नलिखित तथ्यों पर आधारित है और यही चीज़ आपको अभी बताया जा रहा था कि जीवों की प्रचुर संतानोत्पत्ति करके दिया गया है, जिस है ना की क्षमता, यानी कि जहाँ पे प्रजनन क्षमता होगा, अपना जो वंश है जो बढ़ा सकते हैं, वही लोग इस दुनिया में रह सकते हैं या एक तरह से सर्वाइव कर सकते हैं, जिसको वहाँ पे क्वेश्चन में ओवर प्रोडक्शन लिखा हुआ था। फिर है स्ट्रगल ऑफ एग्जिस्टेंस, जीवन के लिए संघर्ष। तो भाई बहुत सारे जीव होते हैं, उनके बीच संघर्ष होता है और उसके बाद कुछ जीव बच जाते हैं, कुछ जीव नष्ट हो जाते हैं, तो जीवन में संघर्ष होते रहता है। तो इस तरह से ये दिया गया है। विभिन्नता और इसकी वंशागति यहाँ पे दिया गया है। फिर है प्राकृतिक चयन जो है सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट। तो यहाँ पे आपका तीन ऑप्शन दिया हुआ था, जिसमें ओवर प्रोडक्शन के स्थान पे इसको हम समझ सकते हैं संतानोत्पत्ति को दिया गया था। फिर स्ट्रगल, स्ट्रगल ऑफ है ना, यहाँ पे स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस एंड आपका क्या दिया गया है, वेरिएशन, है ना। तो इस तरह से यहाँ पे आपका स्ट्रगल एंड एग्जिस्टेंस को वेरिएशन करके आप लिख सकते हैं, उसको मान सकते हैं। और लास्ट में दिया था सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट. तो इस तरह से केवल विभिन्नताएं और इसकी वंशागति यहाँ पे नहीं दिया हुआ था। तो चूंकि यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको सही मिल रहे थे तो इसलिए इसका आंसर जो था वो उपयुक्त में से सभी यहाँ पे हम लोग इसको मान के चलते हैं। आगे थोड़ा सा यहाँ पे दिया गया है म्यूटेशन थ्योरी, ये भी पूछा जाएगा तो इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। जैव विकास का उत्परिवर्तन सिद्धांत हॉलैंड के पादप शास्त्री यानी बोटनिस्ट जो थे ह्यूडो, ह्यूगो डी ब्रिज ने यहाँ पे किया था। इसके अनुसार क्या बोलता है कि नई जाति जो होता है उसका उत्पत्ति एक ही बार में स्पष्ट एवं अस्थायी वंशागत आकस्मिक उत्परिवर्तनों के फलस्वरूप होता है। म्यूट, म्यूटेशन इसको हम लोग कहते हैं। मतलब यहाँ पे धीरे धीरे परिवर्तन नहीं होता, अचानक परिवर्तन यहाँ पे देखने को मिलता है और जो परिवर्तन होता है उसको म्यूटेंट के नाम से जानते हैं। जैसे आप कभी हॉलीवुड पिक्चर वगैरह या आना साउथ के कुछ पिक्चर या बॉलीवुड में तो ऐसा कुछ हमको अति नहीं याद आ रहा है, लेकिन तो हॉलीवुड में इस तरह के बहुत सारे आपको देखने को मिलेंगे जो कि म्यूटेंट होता है, अचानक अपना रूप जो है वो बदल लेता है। तो इस तरह के म्यूटेंट थ्योरी जो दिए गए थे वो ह्यूगो डी ब्रिज के द्वारा दिए गए थे यहाँ पे, जो कि हॉलैंड के बॉटनिस्ट थे। तो ये जो था जैव विकास से संबंधित कुछ कॉन्सेप्ट था जो कि हम आपको बताया टाइम लेके, हो सकता है 10-12 मिनट अभी चल हो गया है और अब तक आप वीडियो देख रहे हैं तो इसका मतलब जो है यहाँ पे आपको थोड़ा सा इसके बारे में जानने का बारे में उत्सुकता था। अब हम लोग जो क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं सभी इसी टॉपिक से रिलेटेड है, तो बहुत जल्दी से हम इसको स्किप करेंगे। इसका एक्सप्लेनेशन अगर कहीं पर समझ में नहीं आएगा तब पीछे वाला वीडियो थोड़ा सा बैक कर लीजिएगा और उसके बाद उसको देख लीजिएगा, या आपके पास जो नोट्स होगा उसको आप पढ़ लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं। बोलता है पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है। तो अभी फटाक से हम इसका सही आंसर आपको बता दे रहे हैं क्योंकि ये सब सारा चीज़ ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं डार्विन के द्वारा। विकासवाद का जो सिद्धांत है वो किसके द्वारा दिया गया है, तो विकासवाद का सिद्धांत जो है वो डार्विन के द्वारा दिया गया है। जैव विकास इवोल्यूशन को सर्वप्रथम किसने समझाया था, तो सर्वप्रथम समझाने वाला कौन थे, तो यहाँ पे आपका लैमार्क यहाँ पे नाम दिया जाता है। दूसरा है उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन वाला यहाँ पे आज जो आपको बताया गया, तो म्यूटेशन जो है वो कौन बताया था म्यूटेशन के बारे में, Hugo do Hugo de Vries botanist करके हॉलैंड का भी आपको बताया गया था, इसीलिए हम पहले उसको बता दिए थे, एक्सप्लेनेशन ज़्यादा यहाँ बताने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। अब देखिए म्यूटेशन यहाँ पे सीधे आपको ह्यूगो डी ब्रिज करके यहाँ पे आ रहा है, यानी कि ए का यहाँ पे फोर हो जाएगा। फिर विकास का जो सिद्धांत है वो कौन बताए थे, यहाँ पे डार्विन बताए थे। और एक जिन, एक एंजाइम की परिकल्पना, ये हम लोग अगर नहीं भी पढ़े हैं तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि दो को यहाँ पे ऑप्शन हमको मिल गया है, तो बाकी है ना एक आध ऑप्शन अगर गेस भी करके या ऑप्शन से अगर जाएंगे तो मिल जाता। तो इस तरह से ये बीडल और टैटम करके देता है ऑपरेशन की अवधारणा जैकब और मोनोड, ये दोनों आपको है ना नहीं हम बताए थे। बहुत सारे थ्योरी परिकल्पना दिए गए हैं, हम लोग बेसिक जो किताबें मिलता है वो पढ़ते हैं, वहाँ से अगर उम्मीद है ऑप्शन मिल जाए तो कभी कभी बन जाता है। जिसमें देखिए चार और तीन यहाँ पे आ, मिल रहा था, तो चार और तीन यहाँ पे आपको एक और दो भी यहाँ पे, हाँ एक और दो यहाँ पे बस ऐसे ही नहीं, यहाँ पे आपको जाना पड़ता, चारों ऑप्शन, तीन ऑप्शन आपको जाना पड़ता तभी बनता, नहीं तो बी और सी में यहाँ कन्फ्यूजन हो सकता था। चलिए ठीक है, कभी कभी क्वेश्चन जो है ना हम लोग पढ़ते हैं लेकिन फिर भी यहाँ पे बनता नहीं, लेकिन यही है कि फिफ्टी फिफ्टी में कम से कम हम लोग आके यहाँ पे अटकते हैं। फिर यहाँ पे दिया गया है विकास का मुख्य कारक क्या होता है, वो आपको दिया गया है। तो अभी हम लोग पढ़े कि विकास का जो कारक होता है वो नेचुरल है ना सिलेक्शन होता है, प्राकृतिक वरण होता है। तो ये चीज़ आपका यहाँ पे दिलवाया दिया गया है। यहाँ पे हम लोग देखे थे विकास का जो कारण, यहाँ पे देखिए नेचुरल, यहाँ पे देखिए आपका ये जो है है ना, दिखाते हैं आपको, हाँ यहाँ पे कहाँ दिया, हाँ ये तो दिया गया, संतानोत्पत्ति देख रहे हैं, जीवन संघर्ष दे रहे हैं, विभिन्नताएं और इसके वंशागति है और प्राकृतिक चयन। तो प्राकृतिक चयन एक जो है ऑप्शन में आपको दिख रहा है, बाकी ऑप्शन में नहीं दिख रहे हैं, तो आंसर जो हो जाएगा प्राकृतिक चयन हो जाएगा। उसके बाद है थर्टी एट नंबर है, जैव विकास के संदर्भ में सांपों के अंगों का लोप होने का स्पष्ट किया जाता है। अभी आपको बताया गया जिस अंग का प्रयोग आप नहीं कीजिएगा वो अंक जो, वो अंग जो है वो क्या होता है, आ, मतलब आ, समाप्त हो जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे हम लोग जो देखते हैं वो लैमार्क के द्वारा ये थ्योरी दिया गया है, अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग वाला, जिसमें आपको यहाँ पे बताया गया था कि जो भी अंग आप ज़्यादा प्रयोग करेंगे वो सुदृढ़ और सुविकसित हो जाएगा, लेकिन जो भी अंग आप निष्क्रिय कर देंगे या उसको प्रयोग करना कम कर देंगे तो वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, विलुप्त हो जाता है, लुप्त हो जाता है। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की विशाल अन्य वन्य बिल्लियों में किसके बारे में कहा जाता है कि हाल में विलुप्त हो गई? विलुप्त हो गई ऐसा किसके बारे में कहा जाता है? चीता के बारे में कहा जाता है। आधुनिक मनुष्य के हाल के पूर्वज कौन है, ये यहाँ पे पूछा गया है कि जो हम लोग होमोसेपियंस वगैरह पढ़ रहे थे ना, तो उसमें और भी बहुत सारे रिसर्च वगैरह करंट अफेयर में आपको देखने को मिलेंगे, करंट न्यूज़ में देखने को मिलेंगे, तो उससे ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका जो आंसर दिया जाता है वो क्रो मैग्नोन मनुष्य है। अगर डिटेल जाना चाहते हैं तो इसको आप गूगल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया है डेने डेनी सोवन, कभी कभी समाचार माध्यमों में किस संदर्भ में आता है, तो आपको बताना है कि ये जो वर्ड आ रहा है वो किसके लिए आ रहा है। तो ये जो वर्ड आ रहा है एक आदि मानव जाति या स्पीसीज के लिए आ, आ रहा है, और इसको गूगल कीजिएगा तो बोलता है इसका जो इमरजेंस हुआ था वो लगभग तीन लाख सत्तर हज़ार साल पहले हुआ था। और ये जो है यहाँ पे आपका एक तरह से कह सकते हैं ये समाप्त जो हो गया लगभग तीन हज़ार साल पहले ही इनका क्या हो गया था, समाप्ति हो गया। तो, तो ये, ये जो है आदि मानव स्पीसीज के तौर पे हम लोग इसको जानते हैं। तो ये जो आपको दिया गया है आ, आ, अगर जियोलॉजिकल टाइम पीरियड में देखिएगा तो प्लाइस्टोसीन एपोच करके आपको दिया गया है, वहाँ पे इनका उद्भव होता है 3,70,000 साल पहले। और इस ये जो इवोल्यूशन होता है वो कहाँ पे होता है, यूरेशिया में। इसका जो इवोल्यूशन है यानी कि यूरोप और एशिया में होता है। बाद में ये एशिया में पूरी तरह से फैल जाते हैं और डिप इसका जो अंत हो जाता है वो तीन हज़ार नहीं सॉरी तीस हज़ार साल पहले ये क्या हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। तो ये जो है करंट अफेयर में या बहुत सारे मैगजीन या पेपर में आया हुआ था, 2024 में भी ये न्यूज़ में रहा था, इसीलिए ये सवाल जो है यूपीएससी में पूछा गया था। तो करंट बेस ये सवाल आप मान सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे रिसर्च जो है डे टू डे लाइफ में होते रहते हैं, तो इस तरह से ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 42 बोलता है आर्कियोप्टेरिस जो होता है वो क्या होता है, आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो आर्कियोप्टेरिस के बारे में आप जरूर पढ़े होंगे, अगर पहला चैप्टर क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म पढ़े होंगे जिसमें एनिमल के बारे में या एनिमेलिया का जब आप क्लासिफिकेशन कर रहे होंगे तो उसमें आपको बताया जाता है कि आर्कियोप्टेरिस जो होता है वो एक प्रकार का क्या था, पक्षी, और यहाँ पे जुरासिक युग में पाया जाने वाला एक पक्षी था। इस पक्षी की खास विशेषता ये था कि इस पक्षी में क्या होते थे, पंख होते थे, जबड़े होते थे और यहाँ तक कि दांत भी होता था। तो आपको देखते होंगे अभी क्या पक्षी में दांत वगैरह नहीं होता, तो यहाँ पे पंख भी होगा, जबड़ा भी होगा, दांत भी होगा, पूंछ भी होगा। तो इस तरह से हम लोग कहते हैं ये सरीसृप, सरीसृप यानी सांप हो गया और सांप हो गया और पक्षी हो गया, उनके बीच का एक कड़ी होता है। जैसे अभी आपको बताया गया था कि विषाणु जो होते हैं, विषाणु जो होते हैं वो सजीव और निर्जीव के बीच के कड़ी होते हैं। तो उसी तरह से आर्कियोप्टेरिस जो है वो कहीं कोई क्वेश्चन आगे आएगा भी, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ही है, वहीं पे ही डायरेक्ट यहाँ पे पढ़ देते हैं। ये जो है वो किसके बीच का यहाँ पे कनेक्टिंग को दिखाता है, योजक को दिखाता है, तो सरीसृप और पक्षी, मतलब कुछ गुण सरीसृप के देखने को मिलेंगे और कुछ गुण जो है गुण जो है वो पक्षी के देखने को यहाँ पे मिलते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे पूछा गया था आर्कियोप्टेरिस जो कि जुरासिक काल में अभी मिलता था, हम लोग देखें किन वर्गों के प्राणियों के बीच के योजक यानी कि जोड़ने का जो कड़ी है वो होता है वो सरीसृप और कौन होगा, पक्षी होगा। मैमथ किसके पूर्वज है, तो ये बहुत आ, मतलब इजी है। अगर आप डिटेल वीडियो हम लोगों के द्वारा जो झारखंड का डाला जा रहा था वहाँ पे हिम युग के बारे में देखे होंगे तो वहाँ पे हम फोटो जो डाले थे वो मैमथ का ही था। तो ये हाथी के पूर्वज जो है बड़े बड़े दांत आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, काफ़ी बाल जो है वो हाथी में देखने को वहाँ पे मिलता है। डायनासोर जो थे वो कब मौजूद थे, तो ये भी जियोलॉजिकल टाइम पीरियड के बारे में जो हम चर्चा कर रहे थे डिटेल झारखंड के वीडियो में, तो वहाँ पे आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे हम बताने का प्रयास किए थे और बोले थे कि जब झारखंड का ज्योग्राफी पढ़ेंगे या जो mind map आपको बताया गया वहाँ पे जियोलॉजिकल टाइम पीरियड के बारे में थोड़ा बहुत हम चर्चा भी किए हैं। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 में यहाँ पे बोलता है जीवों के विकास इवोल्यूशन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है, यानी कौन सा सीक्वेंस जो है इवोल्यूशन के बारे में सही यहाँ पे दिया गया है वो आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो सीक्वेंस जब भी आपको पूछा जाना है तो दिमाग में रखिएगा सबसे पहले जो आते हैं वो सरल जीव आएंगे और सरल जीव के बाद यहाँ पे जटिल जीव आएंगे। तो यहाँ पे चार ऑप्शन में है ना, हम जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो आपको हम बता दे रहे हैं। सैलामेंडर जो होता है उसके बाद अजगर आएगा, फिर कंगारू आएगा। और इसका रीज़न ये है कि ये जो होते हैं वो उभयचर होते हैं।
उभय, उभय यहाँ पे उभय क्या हो जाएंगे, उभयचर हो जाएंगे। तो कहने का मतलब है जो पानी में भी रहता है, स्थल में भी रहता है, उसको उभयचर बोलते हैं। उसके बाद यहाँ से डेवलप होगा तो ये क्या हो जाएगा, सरीसृप हो जाएगा। सरीसृप है ना, जो कि रेंगने वाला होता है, जैसे कि सांप हो गया। और उसके बाद ये कंगारू जो हो जाएगा वो मैमल्स में आता है। तो कहने का मतलब है कि डेवलपमेंट हुआ, उभयचर से सरीसृप, सरीसृप से यहाँ पे मैमल्स होगा। तो ये सीक्वेंस जो है वो सबसे बेस्ट है और इसीलिए आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अब 47 देखते हैं। जीव विज्ञानियों ने पादप जगत और प्राणी जगत की जातियों को बहुत बड़ी संख्या में ज्ञात किया, ढूंढ निकाला और पहचान लिया। संख्या की दृष्टि से अब तक ढूंढे हुए और पहचाने हुए जीवों में सबसे अधिक संख्या किसका है? तो यहाँ पे ऑर्थोपोडा अगर आप देखिएगा तो सबसे ज़्यादा लगभग 75% जीव जो है वो क्लासिफिकेशन जब हम लोग पढ़ते हैं, ये चैप्टर क्लासिफिकेशन से संबंधित है और वहीं से ये सवाल पूछा गया है, तो इसीलिए ज़्यादातर जो प्रश्न है आपको वहीं पर देखने को मिलेगा। ये जो है वो कीट में आपको देखने को मिलता है। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अमीबा विभंजन द्वारा जनन करता है, ये दिया गया है। और दूसरा, सभी एक कोश के जीव जो है अलैंगिक विधियों से जनन करते हैं। तो विभंजन जो होता है यहाँ पे आ, इस तरह से अपने आप को तोड़ेगा और उसके बाद ये अलग हो जाता है। और अलैंगिक जनन होते हैं, एक कोश के जीव होता है, तो जनरली अलैंगिक जनन ही यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोनों कथन जो है वो सही है और दूसरा जो कारण है वो कथन का क्या है, स्पष्टीकरण है, यानी सही स्पष्टीकरण यहाँ पे किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या पूछा गया है। Question number 49, question number 49 यदि हम लोग यहाँ पे देखें तो यहाँ पे बोला गया है गर्म रुधिर वाले, जिसको हम लोग वार्म ब्लडेड कहते हैं, जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को, यानी कि उसका जो टेम्परेचर होता है शरीर का, वो क्या रहेगा, वातावरण के तापक्रम से नीचा रखते हैं, वातावरण के तापक्रम से ऊंचा रखते हैं, हमेशा एक सा बनाए रहते हैं। तो वार्म ब्लडेड जो होता है वो हमेशा एक तरह से बनाया हुआ रहता है, मतलब वो टेम्परेचर जो है वातावरण के अनुसार बदलता नहीं। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि मनुष्य जो है वो 37 डिग्री टेम्परेचर बनाए रखता है, चाहे गर्मी हो ठंडा हो, इससे कोई लेना देना नहीं है। तो पक्षी हो गए और उसके बाद क्या हो गया, स्तनधारी। ये दो कैटेगरी मैमल्स में आते हैं, यहाँ पे हम कह सकते हैं जंतु में आते हैं मैमल्स में, जिसमें जो है यहाँ पे ये जो है आपके पक्षी आते हैं, स्तनधारी आते हैं। तो ये जो है, है ना, एक एवीज आ गया, एक मैमल्स आ गया, ये दोनों कैटेगरी आते हैं। ये दोनों कैटेगरी का जो ब्लड होता है वो वातावरण से अप्रभावित होता है, यानी कि ये जो है अपने शरीर के ब्लड का जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करके रखते हैं। लेकिन वहीं अगर आप देख लीजिएगा मत्स्य यानी मछली, तो मछली का जो टेम्परेचर है वो मेंटेन नहीं रह पाता। अगर उसका सराउंडिंग का टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो उसका शरीर का टेम्परेचर भी बढ़ जाता है। इसलिए हम लोग कहते हैं पानी का टेम्परेचर अगर थोड़ा भी बढ़ गया तो उसका शरीर का टेम्परेचर भी बढ़ जाएगा और उस तरह से उसको नुकसान हो सकता है। उसी तरह से उभयचर है ना, उभयचर जो है यहाँ पे उभयचर जो पानी और स्थल दोनों में रहता है उसका भी टेम्परेचर जो होता है वो कोल्ड ब्लडेड होता है, यानी कि आपका सराउंडिंग पे डिपेंड करता है। अगर सराउंडिंग का टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो उसका शरीर का भी टेम्परेचर बढ़ सकता है और घट गया तो उसका शरीर का भी टेम्परेचर घट जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं एक और यहाँ पे कैटेगरी आता है सरीसृप, यानी सांप वगैरह जो होते हैं उसका भी कैटेगरी यही कैटेगरी में आता है, यानी कि कोल्ड ब्लडेड में आता है।
इसका भी टेम्परेचर वही होता है सराउंडिंग पे डिपेंडेंट। अगर कम हो गया तो टेम्परेचर शरीर का कम हो जाएगा और बढ़ गया तो बढ़ जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे ये दिया गया। क्वेश्चन नंबर 50 यहाँ पे देखते हैं, बोलता है निम्नलिखित में कौन एक मछली है? समुद्री कुकुम्बर, खीरा, समुद्री यहाँ पे गाय होना चाहिए, गाँव नहीं होगा। फिर है समुद्री घोड़ा और समुद्री बाघ। तो समुद्री घोड़ा, ये फोटो भी आप देखे होंगे, ये मछली के कैटेगरी में आता है। तो बहुत सारे ऐसे जीव आपको देखने को मिल जाएंगे जिसके नाम में फिश है लेकिन मछली नहीं है। उसी तरह से यहाँ पे नाम में तो समुद्री घोड़ा लग रहा है लेकिन ये जो है मछली के कैटेगरी यहाँ में इसको रखा जाता है। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 51। 51 यहाँ पे बोलता है सबसे बड़ा स्तनपायी कौन है? वे, सॉरी वेल मछली, अफ्रीका हाथी, अफ्रीकी हाथी, दरियाई घोड़ा और ध्रुवीय भालू। तो आप जो है वेल मछली के बारे में सुने होंगे कि वेल मछली जो होता है वो सबसे बड़ा स्तनपायी के तौर पे इसको हम लोग क्या करते हैं, जानते हैं। अगर यहाँ पे वेल मछली के बारे में अगर आप सुने तो यहाँ पे कहा जाता है कि बहुत सारे अलग अलग टाइप के वेल मछली होते हैं, जिसमें ब्लू वेल जो होता है उसका जो लेंथ है लगभग 30 मीटर के आसपास यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और इसका भार जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, लगभग यहाँ पे अगर इसका भार देखिएगा तो हम तो यहाँ पे है ना एग्जैक्ट याद नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन बहुत भारी होता है। समझ लीजिए 30 मीटर यहाँ पे लंबा कोई जीव है तो 30 मीटर लंबा जो जीव होगा उसका भार भी तो बहुत ज़्यादा होगा। तो इस तरह से यहाँ पे आप देख लीजिएगा, गूगल कर लीजिएगा, हमको लंबाई याद था तो हम बता दिए। इस तरह से इसका भार भी जो होगा वो बड़ा होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी जो होते हैं वो बड़े ही मछली होते हैं, वेल मछली। कुछ ऐसे मछली भी होते हैं जो कि छोटे मछली होते हैं, जैसे कि स्पर्म है ना, स्पर्म वेल जो होता है वो छोटा होता है और उसका जो लंबाई होता है लगभग आठ साढ़े आठ फीट के आसपास यहाँ पे होता है। तो इस तरह से यहाँ पे ये जो है हम लोग थोड़ा सा इसका बेसिक बारे में जाने, जो कि हो सकता है आप पढ़े भी होंगे। अच्छा, यहाँ पे दिया भी है कि अच्छा वेल यहाँ पे पूछा गया कि किस वर्ग से संबंधित है, तो वेल जो है वो किस वर्ग से संबंधित है? तो वेल जो होता है वो मत्स्य से है, स्तनपायी से है, सरीसृप से, उभयचर से। तो अभी आप लोग देखिए कि यहाँ पे पूछा ही गया है सबसे बड़ा स्तनपायी, नाम में है मछली भले, लेकिन इसको हम लोग मैमल्स के अंतर्गत रखते हैं। निम्नलिखित में कौन मैमल्स है आपको पूछा गया है, शार्क है, स्क्विड है, ऑक्टोपस है और वेल है। तो हम लोग जानते हैं वेल जो है, क्योंकि शार्क जो है वो मछली के कैटेगरी में यहाँ पे आएगा, ये किसके कैटेगरी, मछली के है। और सिक्विड इसको बोलता है, तो ये जो आता है मोलास्का आता है, मोलास्का आता है। और एक चीज़ आप देखे होंगे इस तरह से एक क्वेश्चन भी शायद इसी टेस्ट में आ जाए कि सबसे बड़ा जो मोलास्का का कैटेगरी में जीव आता है वो सबसे बड़ा जीव जो है वो कौन सा है, स्क्विड के नाम से जानते हैं। एक्टोपो ऑक्टोपस जो है वो भी क्या है, मोलस्का के कैटेगरी में ही आता है। तो जो वेल बच गया वो किस में आएगा, स्तनपायी में, यानी कि मैमल्स में। क्वेश्चन नंबर 54 देखते हैं, निम्नलिखित प्रजातियों में कौन सी दांत वाली वेल में विशालतम है, मतलब यहाँ पे कौन बड़ा है ऐसा करके आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो कौन बड़ा है आपका, ये अभी आपको तुरंत बताए थे, fin back whale, blue whale, sperm whale और हम बैक वेल। तो आपको बताया गया था ब्लू वेल जो है 30 मीटर के आसपास, थोड़ा बहुत कम बेसी हो सकता है, गूगल में आप देख लीजिएगा, तो उतना बड़ा यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये तो मात्र आठ साढ़े आठ फीट का यहाँ पे आपको क्या होगा देखने को मिलेगा। तो ये जो हम फीट में बता रहे हैं और ये मीटर में बता रहे हैं, तो ये चीज़ दिमाग में आप रखिएगा, ठीक ना।
चलिए, तो इस तरह से यहाँ पे आपका ये दिया हुआ। तो सबसे बड़ा ना स्तनपायी के तौर पे भी इसको हम लोग क्या कहते हैं, जानते हैं। आगे दिया गया है निम्नलिखित में कौन से अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता है। तो वैसे जीव को यहाँ पे आपको जो चार ऑप्शन है उसमें ढूंढना है। एक्डिना है, कंगारू है, सेही है और वेल है। तो आपको यहाँ पे बताना है कि कौन जो है वो अंडे देते हैं और सॉरी बच्चे नहीं देते हैं। तो एक्डिना हो गया, एक्डिना हो गया और यहाँ पे एक होता है बत्तख, बत्तख चूचा करके आप देखिएगा, बत्तख चूचा करके देखिएगा, वो भी अंडे यही यहाँ पे देते हैं। बाकी चाहे वो कंगारू हो, चाहे वो वेल हो, चाहे वो सेही हो, सभी के सभी जो है अपने जैसे जीव को यहाँ पे क्या करते हैं, जन्म देते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे इसको भी हम लोग बताते हैं कि जो अविकसित जीव है ना या अविकसित बच्चे को जन्म देते हैं उसको बोलते हैं मेटाथेरिया, है ना। कुछ दिन जो है अपने है ना शरीर में ही वो रखता है। और वेल जैसा या है ना आपका भालू हो गया, बिल्ली हो गया, बाघ हो गया, मनुष्य हो गया, शेर हो गया, ये लोग पूर्ण रूपी मनुष्य को जन्म देते हैं और उसको हम लोग बोलते हैं यूथेरिया। तो इस तरह से मेटाथेरिया, यूथेरिया ये सभी हम लोग क्या करते हैं, पढ़ते हैं। ये दो को याद रखिएगा, ये स्तनपायी में है लेकिन फिर भी ये अंडे देते हैं पक्षी के जैसे, जैसे एक्डिना और बतख चूचा, है ना। तो ये आपको याद रखना चाहिए, ये सवाल पूछता है। उड़ने वाले स्तनपायी कौन है, ऐसे कौन से मैमल्स है पूछा जा रहा है जो कि उड़ सकते हैं। आपका जगुआर है, शुतुरमुर्ग है, पेलिकन है और चमगादड़। तो ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, चमगादड़। निम्नलिखित में उड़ने वाले जीवों में से कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता है? चमगादड़, कौवा, चील और तोता। तो आपको बताना है कि कौन नहीं आता है पक्षी में। तो पक्षी में कौन नहीं आता है? कौवा तो जानते हैं, तोता भी जानते हैं, चील भी पक्षी है। तो एक बच गया स्तनपायी कौन? चमगादड़। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? चमगादड़ ही हो जाएगा। फिर यहाँ पे दिया गया है निम्नलिखित जंतुओं पर विचार कीजिए, समुद्री गाय है, समुद्री घोड़ा है, समुद्री सिंह है। यानी आपको यहाँ पे पूछा गया है कि निम्नलिखित में कौन जो है वो स्तनधारी जीव के अंतर्गत यहाँ पे आते हैं। तो यहाँ समुद्री गाय और समुद्री सिंह जो है वो आपका स्तनपायी में आता है और समुद्री घोड़ा अभी आपको तुरंत बताया गया यह मछली के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन है डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं। डॉल्फिन को हम लोग किस में रखते हैं वो आपको पूछा गया है। मत्स्य में रखते हैं, उभयचर में यहाँ पे रखते हैं, सरीसृप में रखते हैं, स्तनी में रखते हैं। तो इसको मैमल्स के कैटेगरी में यहाँ पे रखा जाता है, किसको? डॉल्फिन को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है, निम्नलिखित में सील जो है किस जाति से संबंधित है? मछली से है, पक्षी से, सरीसृप से या स्तनपायी से है? ये जो है स्तनपायी है और इसके बारे में कहा जाता है स्तनपायी ये जलीय स्तनपायी है और साथ ही साथ ये मांसाहारी है, मांसाहारी है। और ये क्वेश्चन भी आपको आने वाले अभी क्वेश्चन जो है उसमें देखने को मिल जाएंगे। तो याद रखिएगा शील जो है एक जलीय स्तनपायी जीव है जो कि मांसाहारी कैटेगरी में आता है। नृशंस निर्दयी प्रणाली कौन है ऐसा यहाँ पे पूछ रहा है, तो इसका जो सही आंसर है वो उदबिलाव यहाँ पे होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 62 जो है वो पूछ रहा है एम्फीबिया बताता है। एम्फीबिया क्या बताता है? अभी आपको बताया गया उभयचर, जो जल और स्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पशु हैं उसको हम लोग एम्फीबिया के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं।
चलिए कुछ क्वेश्चन और यहाँ पे बना लेते हैं, उसके बाद जो है बाकी क्वेश्चन जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। निम्नलिखित में कौन सा गुण जो है मनुष्य को अन्य सभी वानर गुणों से पृथक करता है? तो ये बेसिक सा है, चार ऑप्शन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। जानने की जो इच्छा है वही मनुष्य को जानवर से अलग करता है, यानी कि हम कह सकते हैं वानर से अलग करता है। निम्नलिखित में कौन सा एक कपि नहीं है आपको पूछा गया है, तो लंगूर जो है वो कपि यहाँ पे नहीं है, ऐसा यहाँ पे देता है। मानव सदृश लघुतम कपि जो है वो कौन है? तो गिबन है। आप यहाँ पे देखिएगा गिबन के बारे में कहता है उत्तर पूर्वी आपका भारत में, फिर बांग्लादेश में आपको देखने को मिलेगा, उसके बाद दक्षिण पूर्व चाइना में देखने को मिलेगा, इंडोनेशिया में भी ये क्या होता है पाया जाता है। नील गाय के बारे में यहाँ पे कहा जाता है, नील गाय किस कैटेगरी में आता है? गाय में आता है, बकरी में आता है, भेड़ में आता है, हिरन में आता है। तो ये आता है हिरन में। और कहा जाता है इसका जो आकार है वो घोड़े के जैसा होता है, और घोड़े के जैसा होने के कारण ये भारी होता है और बहुत तेज़ी से दौड़ नहीं पाता, इसलिए अन्य जानवरों का यह बहुत आसानी से शिकार बन जाता है। ये हम लोग पढ़ने को मिलता है, हम लोगों को पढ़ने को या जानने को मिलता है। निम्नलिखित में किस जंतु में खुर नहीं होते हैं? जैसे जानवर के पैरों में खुर होता है ना, तो हिरन में नहीं होता है, गीदड़ में नहीं होता है, जेबरा में घोड़ा नहीं होता है। तो आप देखिएगा तो गीदड़ में खुर नहीं होता है, बाकी तीनों जानवर में आपको खुर देखने को मिलेगा। ऑक्टोपस जो है वो आपको किस तरह से मिलेगा? तो ये मोलास्का में आपको देखने को मिलेगा, जिसके जो शरीर होते हैं बहुत ही वो क्या होते हैं, कोमल कोमल होते हैं। तो ये ऑक्टोपस हो गया। निम्नलिखित में सबसे बड़ा अकर अकशेरुकी आपको बताया गया था अभी जब पढ़ाया जा रहा था स्केविड उदाहरण में जो था एक चार ऑप्शन में, तो एक ऑप्शन स्केविड था, उसमें आप बताए थे कि ये जो है आपका मोलास्का में आता है और मोलास्का में भी सबसे बड़ा जीव आता है, तो ये सबसे बड़ा अकशेरुकी में यहाँ पे आएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी यहाँ पे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी बोलता है निम्नलिखित में कौन सा एक जीव जो है अन्य जीवों के वर्ग का नहीं है? केकड़ा है, बत, बरूठी है, विष है और मकड़ी है। तो यहाँ बोला है कि तीन में से एक अलग कौन है, तो केकड़ा जो है वो अलग यहाँ पे होता है। व्हाइट लेग हॉर्न एक किस्म है, तो ये कुकुट यानी मुर्गियों का है, और ये मुर्गी क्या कहा जाता है कि काफ़ी है ना ज़्यादा यहाँ पे ये लोग अंडे देते हैं, लगभग औसतन 280 से 280 से लेके 300 है ना अंडे तक प्रति वर्ष तक ये लोग देते हैं। इसलिए औद्योगिक रूप से, कमर्शियल रूप से यहाँ पे उत्पादन करने के लिए इस वाइट लेग हॉर्न टाइप के जो मुर्गी होते हैं उसका यहाँ पे प्रयोग किया जाता है, या एक तरह से कह सकते हैं उसका पालन पोषण किया जाता है। टिक और माइट वास्तव में क्या होते हैं ये पूछा गया है। तो टिक और माइट जो है वो कि क्या है, तो एक मकड़ी वंशी है। जुगनू होता है, एक क्या होता है, जुगनू क्या होता है, मोलास्का है, कीट है, कृमि है, सूत्र कृमि है। तो जुगनू को हम लोग किसमें रखते हैं, कीट में। निम्नलिखित में कौन सा कीट नहीं है, मतलब आपको बताना है कि वो कीट कैटेगरी में नहीं आता है। तो खटमल भी कीट में आता है, मकड़ी जो है वो कीट में नहीं आता है, आंसर यही हो जाएगा। घरेलू मक्खी और मच्छर ये दोनों कीट के कैटेगरी में ही आते हैं। मकड़ी कीट से भिन्न होता है क्योंकि मकड़ी में पाई जाती है क्या है, आठ टांगे यहाँ पे पाई जाती है। मकड़ी में अगर आप देखिएगा कभी पढ़े होंगे तो वहाँ पे बोलता है इसका जो है यहाँ पे आठ टांगे पाए जाते हैं और इसलिए इसको कीट से हम लोग क्या करते हैं, अलग रखते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे ये सारा चीज़ हम लोग को जानने को मिल रहा है। निम्नलिखित में कौन कीट नहीं है? कीट नहीं है आपको पूछा गया है, तिल तिल्ली नहीं है, तिलचट्टा नहीं है, मच्छर नहीं है, मकड़ी नहीं है, फिर से वही चीज़ यहाँ पे पूछा गया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका मकड़ी हो जाएगा। देखिए कुछ कुछ क्वेश्चन रिपीटेड होता है, लेकिन ये सब क्वेश्चन को भी आप बिना देखे बना ले रहे हैं ना, तो एग्जाम हॉल में अगर मिलता जुलता, देखिए कोई जरूरी तो नहीं है कि ऑप्शन आपका मकड़ी ही दे दे, कुछ दूसरा भी देगा, तिलचट्टा के साथ, तितली के साथ, मच्छर के साथ, लेकिन आप पढ़े हुए रहिएगा कि मकड़ी जो है वो कीट के कैटेगरी में नहीं आता है, तो कहीं दूसरे प्रकार का भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा ना, तो उससे एलिमिनेट आप कर सकते हैं। इसलिए क्वेश्चन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आप बना के जाइए, आपको फायदा ही होगा। क्वेश्चन नंबर 77 देखते हैं, निम्नलिखित में किस जीव का रक्त जो होता है वो सफ़ेद होता है? छिपकली, तिलचट्टा, घरेलू खटमल और मच्छर। तो यहाँ पे देखिएगा तो इसका जो होता है वो देता है आपका तिलचट्टा। तिलचट्टा का जो होता है खून जो होता है उसमें हीमोग्लोबिन नहीं मिलता होगा तो वो सफ़ेद होता होगा। जब चींटियां काटती है तो अंतःक्षेपित क्या करती है, फॉर्मिक एसिड करती है, फॉर्मिक अम्ल को वो क्या करती है शरीर में डालती है, जिसके कारण जलन उत्पन्न होता है। क्वेश्चन नंबर 79 दिया है, मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम क्या कहलाता है, ये आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो चलिए देख लेते हैं क्या ऑप्शन दिया है, टसर रेशम, मूंगा रेशम, गौसमीर रेशम और अहिंसा, अहिंसा रेशम। वाह, इस तरह का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, तो गौसमीर रेशम यहाँ पे कहलाता है, ठीक ना। चलिए अब बाकी क्वेश्चन को भी हम लोग यहाँ पे देख ही लेते हैं और इसके लिए अलग से कितना वीडियो यहाँ पे आप लोगों को बनाएंगे, यहाँ पे ही सॉल्व कर देते हैं। इतना दूर तक देख रहे हैं, अगर आपको लगता है कि एक ही बार में पूरा वीडियो आप नहीं देख पाएंगे, हम बोले थे कि दो पार्ट इसका बना देंगे, लेकिन अब लग रहा है कि एक ही पार्ट बना देने से बेहतर रहेगा, क्योंकि बार बार एग्जाम इतना नज़दीक है, है ना, कितना वीडियो आपका अपलोड करते रहेंगे, है ना। ये लंबा वीडियो है, अगर आप चाहें तो इसको पॉज करके दो तीन बार करके देख लीजिएगा। तो इसको हम लोग कंटिन्यू करते हैं और 120 क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करने का हम पूरा पूरा कोशिश करेंगे। थोड़ा सा स्पीड में अभी जाएंगे क्योंकि जो बेसिक वाला चीज़ था वो हम आपको बता दिए, जो कि जनरल कोई कोई किताब में नहीं मिलता है। बाकी ये सब जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं वो जनरल कोई भी किताब अगर आप पढ़े होंगे या फॉलो किए होंगे तो वो सब मिलेगा ही मिलेगा। लास्ट में अगर टाइम होगा तो हम उसको भी एक्सप्लेन कर देंगे, यहाँ पे कोई एक घंटा के बाद आता है नहीं। फीता कृमि उभयलिंग होते हैं, गोल कृमि अलग अलग लिंग के होते हैं, फाइलेरिया जो होता है वो नेमाटोडा होता है और आपका गिनी कृमि जो होता है वो एनालिडा होता है। तो ये जो है क्लासिफिकेशन आपको जब तक नहीं पढ़िएगा तब तक आपको पता नहीं चलेगा। ये जो है आपका नेमाटोडा के अंतर्गत आ, आता है, ना कि एनालिडा के अंतर्गत, इसलिए इसका सही आंसर जो हो जाएगा एक, दो और तीन, मतलब पहला तीन ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। चौथा ऑप्शन में है ना गिनी कृमि जो आता है वो नेमाटोड में आता है, न कि एनालिडा में। आप पॉरीफेरा, सेलेंट्रेटा है, एनालिडा है, नेमाटोडा है, मोलास्का है, ऑर्थोपोडा है, बहुत सारा क्लासिफिकेशन आपको है ना, बहुत सारा नहीं है, लिमिटेड ही क्लासिफिकेशन है। तो वो क्लासिफिकेशन आपको किताब में देखने को क्या हो जाएगा, मिल जाएगा, आप उसको आराम से पढ़ सकते हैं। अगर टाइम रहेगा तो हम यहाँ पे बता भी देते हैं, जैसे बेसिक सा चीज़ है तो चलिए इसको हम हल्का सा टाइम आपका लेते हैं और इसको हम बता देते हैं। जो बेसिक नाम है वो आपको हम बता देते हैं, बाकी जो डिटेल चीज़ है वो आप अपने किताब से यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ये प्लांट है, प्लांट के बाद एनिमल। एनिमल थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है, प्लांट तो हम लोग को बहुत ईजी वे में समझ में आता है। एनिमल का जो क्लासिफिकेशन है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स आपको देखने को मिल सकता है। तो थोड़ा सा हम इसका हम बताने का प्रयास कर रहे हैं, अगर यहाँ पे मिल जाए नोट्स में, है ना, जल्दी से।
हम्म यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम इसको बांटे हैं जंतु जगत को पृष्ठ रज्जु की उपस्थिति के आधार पर दो कैटेगरी में बांटा गया है। एक को बोलता है नॉन कॉर्डेटा और दूसरा को बोलता है कॉर्डेटा। कॉर्डेटा नॉन कॉर्डेटा में कौन आता है? आपका पॉरीफेरा आता है, सेलेंट्रेटा आता है, प्लेटीहेलमिन्थीज आता है, स्केलेमेंथीज आता है, फिर है एनालिडा आता है, ऑर्थोपोडा आता है, फिर मोलास्का आता है, इकाइनोडर्मिटा आता है, प्रोटोकॉर्डेटा आता है। उसके बाद आपका कॉर्डेटा में आता है संघ कॉर्डेटा आता है, जिसका सब फाइलन में यहाँ पे आपका क्लासेस में पीसीज आता है, एम्फीबिया उभयचर आता है, रेप्टाइल आता है, सरीसृप्स आता है, फिर एवीज आता है, पक्षी आता है और मैमल्स आता है। और इसी के बारे में लोगों को टोटल क्या करना है, पढ़ना है। तो कुल मिला के आपके यहाँ पे नौ कैटेगरी आपका कहाँ पे पढ़ने को मिलता है, नॉन कॉर्डेटा में मिलता है। और दसवां जो कॉर्डेटा है उसके अंतर्गत फिर से हम क्लास में उसको बांटते हैं, चूंकि ये फाइलम था, आप पढ़े होंगे पहले हम लोग किंगडम, पांच किंगडम में बांटते हैं, फिर फाइलम में बांटते हैं, फिर फाइलम के बाद क्लासेस आता है। तो इस तरह से यहाँ पे हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं। तो उसी में से यहाँ पे आपको पूछा गया था, डिटेल आप जो है जो नोट्स फॉलो कर रहे हो वहाँ से इसको देख लीजिएगा। निम्नलिखित में किस ग्रुप के जंतु प्रायः रात्रिचर होते हैं? तो मच्छर, चमगादड़ और उल्लू। हम प्रयास करेंगे आप जो आंसर है वो हम सीधे सीधे आपको बताएं, जहाँ पे चारों ऑप्शन पढ़ना एकदम जरूरी होगा वहीं पे चारों ऑप्शन यहाँ पे पढ़ेंगे। मच्छरों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर, कथनों पर विचार कीजिए। ये नर रक्त चूस, केवल नर रक्त चूसते हैं, बिल्कुल गलत है। केवल मादा रक्त चूसती है, बिल्कुल सही है। मादा पौधों का रस चूसती है, ये भी गलत है। मादा की अपेक्षा नर के डैने बड़े होते हैं, नर के डैने बड़े नहीं होते, मादा के डैने बने होते हैं। नर की अपेक्षा मादा के डैने क्या होते हैं, बड़े होते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन दो और पाँच जो है वो सही है, और जो कि ऑप्शन डी में आपको देखने को मिल रहा है, इसलिए ये जो है आपका सही आंसर होगा डी। निम्नलिखित में कौन से प्राणी आंत में जल का संग्रहण कर लेते हैं? तो ऊंट जो है आंत में जल का संग्रहण कर लेगा और लंबे समय तक वो जो है आपका गर्मी के वाले क्षेत्र में, जैसे कि मरुस्थलीय क्षेत्र में रह सकता है, जिसमें पानी की आवश्यकता उसको तुरंत तुरंत नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर 84 बोलता है निम्नलिखित में कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक रह सकता है? तो यहाँ पे दिया है कंगारू चूहा। यहाँ ऊंट में से कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन ऊंट से भी ज़्यादा दिन तक बिना पानी पिए जो रहता है वो कंगारू चूहा रहता है। और ये ठोस मूत्र, जो कि अगला क्वेश्चन में भी दिया गया है, ठोस मूत्र जो है वो उत्सर्जित करता है ताकि किसी तरह से पानी का जो है वो कमी उसके शरीर से ना हो जाए। निम्नलिखित में कौन सा जानवर ठोस मूत्र करता है? तो वही कंगारू चूहा है। सर्पों की विष ग्रंथि किसके समान होती है, ऐसा यहाँ पे पूछा गया है। तो जो कशेरुकी प्राणी के लार ग्रंथि होता है ना, जैसे कि हम लोग का मुंह में लार ग्रंथि है, सलाइवा है ना ग्लैंड है, तो उसी के जैसा सांप के मुंह में विष ग्रंथियां होती है। नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? अब यहाँ पे आपको सेल से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए सेल अगर आप पढ़े होंगे, क्लासिफिकेशन खत्म हो गया, अब हम लोग यहाँ पे कोशिका से रिलेटेड कई क्वेश्चन को यहाँ पे देखने वाले हैं। तो कोशिका आप पढ़ सकते हैं और उसके बाद ये क्वेश्चन बनाइए या कंटिन्यू कीजिए, और उसके बाद कोशिका आप एक बार आ, क्या कर सकते हैं, वो देख सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। तो पूछता है नाभिक के अलावा किस कोशिकांग में, कोशिका के अंग में डीएनए मिलता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया जिसको पावर हाउस कहते हैं, सेल का पावर हाउस कहते हैं, जिसमें एनर्जी बनता है, प्रोड्यूस होता है, उसमें खुद का डीएनए होता है। और इसीलिए हम कहते हैं कि यहाँ पे न्यूक्लियस के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया में भी खुद का डीएनए पाया जाता है। सौर ऊर्जा एटीपी बदलती है, तो सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, कहाँ बदलती है, जिसको हम लोग कहते हैं ना कि प्रकाश संश्लेषण हो रहा है, तो वो प्रकाश संश्लेषण जो होता है वो क्लोरोप्लास्ट में होता है। तो इस तरह से यहाँ पे ये हमको देखने को मिलता है। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो चलिए सही कथन को हम लोग यहाँ पे देखते हैं। प्राय लघुत्तम है ना, लघुत्तम स्वजीवी कोशिकाएं हैं। माइकोप्लाज्मा की कोशिका भित्ति एमिनो शर्करा की बनी होती है। विषाणु सम एकल तंतु आरएनए अणु से बने होते हैं। कौन सा सही है? देखिए सिंगल स्ट्रैंड का आरएनए होता है, आरएनए और डीएनए पढ़े होंगे तो आरएनए जो होता है इस तरह का सिंगल स्ट्रैंड होता है, जबकि डीएनए जो होता है वो डबल स्ट्रैंड यहाँ पे होता है। तो ये हमको बेसिक पता चल रहा है कि ये सही है। तो बाकी अगर नहीं भी थोड़ा बहुत पढ़े हैं तो चलेगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 90 बोलते हैं, मानव का गुणसूत्र जो है वो कितना होता है वो पूछा गया है। तो ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, उम्मीद करते हैं इस सभी इसका आंसर क्या करते हैं जानते होंगे। तो ये जो है ऑप्शन बी हो जाएगा 46। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण क्या है? मतलब इतना जो हम लोग को वेरिएशन देखने को मिलता है उसका कारण क्या है? तो ये कारण जो है म्यूटेशन है। ठीक है, कोई म्यूटेशन तुरंत होता है, कोई म्यूटेशन धीरे धीरे होता है, लेकिन जो परिवर्तन आ रहा है उसी को तो हम उत्परिवर्तन या म्यूटेशन के नाम से जानते हैं। तो ये ऑप्शन सी जो है सबसे बेहतर होगा। निम्नलिखित में किसमें लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं? तो छिपकली में देखिएगा ना, तो लिंग गुणसूत्र जिससे हम लोग का एक्स और वाई है, अभी बोला जा रहा है वाई क्रोमोसोम जो है धीरे धीरे कम होते जा रहा है, है ना। इस तरह का न्यूज आप सुने होंगे या यूट्यूब में करंट अफेयर के कुछ आर्टिकल आप यहाँ पे पढ़े होंगे। आप 93 में है, पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न है? यानी कि आपका जो प्लांट सेल है और जो एनिमल सेल है दोनों में क्या डिफरेंस है माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका भित्ति के संदर्भ में? तो हाँ, कोशिका भित्ति है, सेल वाल जो होता है वो आपको पादप कोशिका में देखने को मिलेगा, लेकिन जंतु कोशिका में देखने को नहीं मिलेगा, यानी एनिमल सेल में देखने को नहीं मिलेगा। तो इसके बेसिस पे हम दोनों में डिफरेंस कर सकते हैं। बाकी सभी चीज़ जो है दोनों में कॉमन मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर 94 देखते हैं, जंतु कोशिका में निम्न में क्या अनुपस्थित रहता है? यानी कि एनिमल जो सेल होते हैं उसमें क्या चीज़ आपको नहीं मिलेगा? तो ये जो है कोशिका भित्ति की सेल्यूलोज, अभी तुरंत आपको बताया गया कि यहाँ पे सेल वाल जो है वो मौजूद नहीं रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 95 बोलता है, जैव कोशिका का कौन सा पावर हाउस कहलाता है? अभी आपको बताते बताते बताए थे कि एनर्जी जो प्रोड्यूस होगा वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है और इसीलिए इसको पावर हाउस कहा जाता है सेल का। निम्नलिखित में फिर से पावर हाउस पूछा गया है, माइटोकॉन्ड्रिया होगा कोशिका शक्ति का स्रोत, फिर वही चीज़ होगा जहां से पावर जनरेट हो रहा है वही शक्ति का स्रोत होगा, माइटोकॉन्ड्रिया होगा। प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है, प्लाज्मा झिल्ली किससे बनी होती है ये आपको पूछा गया है। प्रोटीन से होता है, लिपिड से होता है, कार्बोहाइड्रेट से होता है, दोनों से होता है, मतलब ए और बी दोनों से होता है। तो प्रोटीन से भी प्लाज्मा झिल्ली बनते हैं और लिपिड से भी बनते हैं। तो इस तरह से आंसर जो हो जाएगा हमारा डी हो जाएगा, क्योंकि डी में ए और बी दोनों दिया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी देखते हैं, प्रोटीन संश्लेषण फोटोसिंथेसिस, प्रोटीन सिंथेसिस में निम्नलिखित में कोशिकांग में से किस आ, किन की भूमिका सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? मतलब कहने का मतलब है जो कि आपके सेल में प्रोटीन का फॉर्मेशन हो रहा है तो उस प्रोटीन को बनाने में सेल का कौन सा ऑर्गन जो है वो सबसे ज़्यादा सक्रिय रूप से यहाँ पे भाग लेता है, ऐसा आपको यहाँ पे पूछा गया है।
तो यहाँ पे देखते हैं कि चार ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो चारों ऑप्शन में यहाँ पे सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है वो ढूंढने का हम लोग प्रयास करते हैं। तो लाइसोजाइम और सेंट्रोजोम, सेंट्रोसोम, अंत इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और राइबोसोम और गोल्जी उपकरण और माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोजाइम और माइटोकॉन्ड्रिया। तो यहाँ पे सबसे बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे आपको ढूंढना है और सबसे बेस्ट ऑप्शन जो होगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगा और राइबोसोम होगा। आप ऐसा देखे होंगे सेल जो स्ट्रक्चर बनता है इस तरह से सी आपको रास्ता नुमा यहाँ पे या हड्डी नुमा आपको दिख रहा होगा स्ट्रक्चर, जिसमें कभी कभी जो है यहाँ पे राइबोसोम बुन के रूप में यहाँ पे क्या रहता है, बिंदु बिंदु के रूप में देखने को मिलता है, जिसको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के नाम से जानते हैं। और जहाँ पे नहीं होता है उसको सॉफ्ट एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के नाम से जानते हैं। तो राइबोसोम जो होता है प्रोटीन निर्माण में सहायक होता है, इसीलिए दोनों का नाम यहाँ पे एक साथ दिया गया है, दोनों सहायता करते हैं, इसलिए हम लोग का बेस्ट ऑप्शन जो होगा ऑप्शन बी होगा। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड देखते हैं, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं होती है, लिम्फ सेल जो है वो कहाँ पे देखने को मिलती है? तो ये जो है तिल्ली में देखने को मिलता है, जिसको प्लीहा या स्प्लीन के नाम से भी हम लोग जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्तंभ कोशिका अनुसंधान के क्षेत्र में नवीनतम विकास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यहाँ पे कहा गया है। तो यहाँ पे जो आ, सही ऑप्शन है उसको हम डायरेक्ट यहाँ पे पढ़ दे रहे हैं। तीसरा और चौथा सही ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पे है ना जो गलत ऑप्शन है उसको पढ़ के कोई फायदा नहीं है, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल हम लोग पढ़ते ही नहीं। तो सीधा से मतलब है जो कि सही स्टेटमेंट है उसको हम पढ़ दे रहे हैं। इसके बारे में अगर थोड़ी मिलता जुलता क्वेश्चन आएगा तो आप देख लीजिएगा, इतना कॉम्प्लिकेटेड आपको वन डे एग्जाम में पूछता नहीं है। स्तंभ कोशिकाएं वस्तुतः अनंत काल तक स्वयं ही पात्रे संजीवित हो सकती है। भारतीय अनुसंधान केंद्रों ने कुछ कोशिका रेखाओं का भी सृजन किया है जिन्हें कई प्रकार के ऊतकों में विकसित किया जा सकता है। ये तीन और चार वाला जो स्टेटमेंट है वो आपको आ, सही दिया गया है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 102 में यहाँ देखते हैं कि क्या दिया गया है। निम्नलिखित में कौन सा कथन प्राणियों में स्तंभ कोशिकाओं के प्रत्यारोपण के संदर्भ में असत्य है? तो चौथा जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपका ये केवल भ्रूण में पाई जाती है, ये चीज आपका गलत है। फिर है प्र प्रक्रमित कोशिका मृत्यु के कोशिकीय और आणविक नियंत्रण को क्या कहते हैं, ये पूछा गया है। एप, एपाटोसिस करके यहाँ पे नाम दिया गया है। दोनों सूची को यहाँ पे मिलाना है। तो कोशिका की खोज जो है वो कौन किए थे? तो यहाँ पे ऑप्शन चलो सबको देख लेते हैं। हाँ, कोशिका की खोज जो है वो रॉबर्ट हुक के यहाँ पे द्वारा किया गया है। फिर सर्वप्रथम स्वतंत्र कोशिकाओं की खोज जो किए थे वो कौन किए थे? लिवेनहॉक करते हैं। और केंद्रक की खोज है रॉबर्ट ब्राउन करते हैं। और एक बच गया ब्लैक रिएक्शन विधि की खोज जो है कैमिलो गॉल्जी, गॉल्जी बॉडी का भी ये खोज करते हैं। तो इस तरह से इसका सही ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा। कोशिका में उपस्थित प्लाज्मा झिल्ली निम्नलिखित में किससे किन से निर्मित होती है, ये पूछा गया है। तो ये जो है वो प्रोटीन से होता है, वसा से होता है और लिपिड से होता है। तो जो कोशिका मेम्ब्रेन होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन जो होता है वो प्रोटीन और लिपिड, लिपिड एक तरह का फैट है, उससे वो बनता है। तो यहाँ पे भी फैट दिया हुआ है, लेकिन यहाँ स्पेशली लिपिड ही दिया हुआ है, तो ये लिपिड जो है दिया हुआ है, तो हम लोग डायरेक्ट ए और सी को देते हैं, क्योंकि फैट में तो बहुत सारा होता है ना, और स्पेशली फैट दिया गया है लिपिड, तो लिपिड तो स्पेशली नाम दे ही दिया गया है, तो हम फैट की ओर नहीं जाके हम डायरेक्ट लिपिड को चूज कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 106 देखते हैं, कोशिका में पाए जाने वाले क्रोमोसोम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये कोशिका के केंद्रक में उपस्थित होते हैं, ये डीएनए और प्रोटीन से निर्मित होते हैं, ये आनुवांशिक गुणों के लिए उत्तरदायी होते हैं। ये क्रोमोसोम के बारे में यानी कि गुणसूत्र के बारे में आपको बताया गया है। तो यहाँ के तीनों के तीनों स्टेटमेंट जो है वो सही होते हैं। सबसे पहले ये कोशिका के केंद्रक में पाए जाते हैं, डीएनए और प्रोटीन से ये निर्मित होते हैं और आनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक लेके जाते हैं। इसलिए बोलते हैं ना डीएनए टेस्ट कराना, ताकि पता चलता है कि कौन किससे रिलेटेड है। एक सौ सात क्वेश्चन नंबर है, तीन ऑप्शन दिया है, रक्त है, टिश्यू है और फ्लुएम है। बोलता है उत्तक का उदाहरण कौन है, ऐसा यहाँ पे बोलता है। टिश्यू हम किसको कर सकते हैं, तो आपको लग सकता है कि ब्लड टिश्यू नहीं है, लेकिन ब्लड भी एक संयोजी टिश्यू के रूप में, संयोजी उत्तक के तौर पे इसको हम लोग जानते हैं। तो आंसर आपका हो जाएगा एक, दो और तीन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ बोलता है कि वृद्ध अथवा विभज्योतक ऊतक, ये टिश्यू से आपका क्वेश्चन दे रहा है, सेल खत्म हो गया, आप टिश्यू से कुछ रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन है और ये आए हुए क्वेश्चन नहीं है, आपको क्लियर कर देते हैं। ये जो है वो बनाया हुआ क्वेश्चन है एनसीईआरटी के बेस पे, तो बहुत ज़्यादा इसमें परेशान आपको होने का आवश्यकता नहीं है। जो इसका सही स्टेटमेंट है उसको ढूंढने का हम लोग प्रयास करते हैं और जो गलत है उसको काटने का प्रयास करते हैं। वृद्धि और विभज्योतक ऊतक की कोशिकाओं में वृहद रसधानियाँ उपस्थित होते हैं, ये जो स्टेटमेंट है वो गलत है। विभज्योतक ऊतक के विभाजन की शक्ति खो जाने पर वे अस्थायी ऊतकों में परिवर्तित हो जाते हैं, तो हाँ ये जो होता है अस्थायी में क्या हो जाता है, जब उसका विभाजन क्षमता समाप्त हो जाएगा तो अस्थायी ऊतक परमानेंट टिश्यू में वो कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से ये ऑप्शन बी सही है, बाकी गलत है ऑप्शन ए। पौधों में सरल अस्थायी ऊतक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बोलता है पौधों में लचीलापन स्केलेम, स्क्लेरेम, स्क्लेरेनकाइमा के कारण होता है, ये आपका दिया गया है। दूसरा है कॉलेनकाइमा पौधों की कठोरता के लिए उत्तरदायी है। यहाँ पे दोनों का दोनों स्टेटमेंट जो है वो गलत है, इसलिए इसमें ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। स्टेमेटा, स्टोमेटा के संदर्भ में निम्नलिखित में क्या सही है ये आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो यहाँ पे बोला गया है ये रक्षी कोशिकाओं के है ना से घिरे होते हैं, ऐसा यहाँ पे ये देता है। तो स्टोमेटा रक्षी कोशिकाओं से घिरे होते हैं, ये तो सही होना चाहिए जहाँ तक ऑप्शन देखते हैं, है ना। ऑप्शन टू यहाँ पे देखिए, ये वायुमंडल के गैस के आदान प्रदान करते हैं परंतु वाष्पोत्सर्जन की क्रिया में भाग नहीं लेते हैं। बिल्कुल वाष्पोत्सर्जन में लेते हैं, तो दो तो कट गया, तो बच गया केवल एक, एक सही लग रहा था तो वो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 111, रक्त के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपको बताना है रक्त जो है उसके बारे में कौन सा कथन यहाँ पे सही है वो आपको बताना है। तो पहला है रक्त एक संयोजी ऊतक, अभी आपको तुरंत बताया गया टिश्यू है, कनेक्टिव टिश्यू के नाम से जानते हैं। लाल रुधिर कोशिकाएं, श्वेत रुधिर कोशिकाएं तथा प्लेटलेट्स को संयुक्त रूप से प्लाज्मा कहा जाता है। ये बिल्कुल है ना गलत स्टेटमेंट यहाँ पे आपका दिया गया है। उसके बाद है प्लाज्मा में प्रोटीन, नमक और हार्मोन उपस्थित होते हैं, ये स्टेटमेंट आपका सही है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन जो है ए का तीन हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जाइलम और फ्लोएम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे बोलता है जाइलम पानी और खनिज लवण का संवहन करते हैं।
उसके बाद यहाँ पे दिया गया है फ्लोएम पत्तियों से भोजन को पौधों के विभिन्न भागों तक पहुँचाता है। जाइलम फ्लोएम के विपरीत पदार्थ पदार्थों की कोशिकाओं में दोनों दिशाओं में गति करा सकता है। तो आपको यहाँ पे कौन सा आंसर सही है बताना है, आ, सही नहीं है बताना है। तो ये जो है वो सही नहीं है और बाकी ये दोनों जो है वो आपके सही आंसर है। तो इस तरह से यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 113 देखते हैं, निम्नलिखित में विचार कीजिए, एपिथेलियम उत्तक, पेशी उत्तक, संयोजी उत्तक और तंत्रिका उत्तक, इसके बारे में आपको कौन सा जंतु उत्तक के प्रकार हैं ये आपको क्या करना है बताना है। तो सभी के सभी जो हैं वो एनिमल टिश्यू के ही एग्जाम्पल है, कोई भी यहाँ पे पादप टिश्यू का एग्जाम्पल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 114 में वो जो बोलता है निम्नलिखित तनों के परिधि में, यानी कि उसके जो किनारे किनारे होता है, निम्नलिखित में किसके कारण होती है, परिधि में वृद्धि जो होता है वो किसके कारण होता है, सिरस सिरस विभज्योतक के कारण, पार्श्व नाम नहीं पार्श्व है, एपिकल लैटरल है, तो लैटरल वाला किनारे किनारे क्या करेगा, वहाँ पे वृद्धि करेगा। तो इस तरह से इसका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 115 क्या बोलता है देख लेते हैं, निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है, मतलब जो गलत है उसको आपको यहाँ पे ढूंढना है। तो सभी पादप प्राणी एवं कवकों में you bacteria कोशिकाएं होती है, बिल्कुल सही है, चूंकि डेवलप होता है। अनडेवलप में तो केवल मोनेरा होता है। जंतु एवं पादप दोनों कोशिकाओं में स्पष्ट रूप से कोशिका भित्ति पाई जाती है, नहीं, यहाँ पे जंतु में कोशिका भित्ति पाई नहीं जाती है। स्टेटमेंट दूसरा जो है वो गलत हो चुका है, तो यानी बाकी दो स्टेटमेंट जो है वो सही ही होंगे। यूकैरियोटिक कोशिका में आनुवांशिक पदार्थ गुणसूत्र के रूप में उपस्थित रहते हैं, हाँ ठीक है, डीएनए और गुणसूत्र में क्या रहता है, डीएनए और हिस्टोन रहता है, है ना। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में झिल्ली युक्त संरचना कोशिकांग पाई जाती है, बिल्कुल है ना, जो भी कोशिका के अंग है उसके बाहर क्या आएगा, एक छोटा झिल्ली आपको क्या होगा पाया जाएगा, जैसे कोशिका के बाहर झिल्ली, कोशिका झिल्ली पाया जाता है उसी तरह से। क्वेश्चन नंबर 160 देखते हैं, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, ये अंडे देने वाले जंतु है, ऑसम कूल ब्लडेड है, और जिस जो कि बताया गया टेम्परेचर जो है सराउंडिंग पर डिपेंड करेगा, अगर सराउंडिंग का टेम्परेचर बढ़ रहा है तो इसका भी बढ़ जाएगा, घट रहा है तो इसका भी घट जाएगा। इसका हृदय थ्री कक्षीय है ना होता है, तीन चैम्बर का होता है, ये आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो अब यहाँ पे बताया गया है कि उपयुक्त विषयों पूछा गया है कि उपयुक्त विशेषताओं में कौन सी विशेषताएं मत्स्य, जल स्थल उभयचर और सरीसृप तीनों वर्गों में समान रूप से नहीं पाई जाती है, मतलब तीनों में सेम चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगा, वो पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे जो हार्ट का चेम्बर है वो तीनों में समान नहीं पाया जाता है, और बाकी यहाँ पे समानता आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि अंडे भी देते हैं और बाकी जो है तीनों के तीनों जो है वो कोल्ड ब्लडेड भी है, जो कि आपको बताया गया था। तो यहाँ पे हार्ट के तौर पर इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 117 बोलता है हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणु को उत्पन्न करने वाला कौन होता है, या वो जो चक्र कहलाता है वो है ना, क्या चक्र कहलाता है, यहाँ पे एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला जो पद है, ग्लूकोज का अपघटन है, क्रेब चक्र है, अंतिम श्वसन चक्र है और जल अपघटन, जल अपघटन करके यहाँ पे दिया गया है।
इसमें सही आंसर जो है वो जल अपघटन होना चाहिए, जहाँ तक हमको लग रहा है ये आंसर होना चाहिए। और फिर भी एक बार ये थोड़ा सा डाउट में है तो आप इसको क्रॉस चेक कर सकते हैं। निम्नलिखित में कौन सा वर्टिब्रेटा कशेरुकी फाइलम के हिस्से में यहाँ पे आता है? आपको चार ऑप्शन दिया गया है, मत्स्य दिया है, जल एक मिनट, हाँ मत्स्य दिया है आपका, जल स्थलचर करके यहाँ पे दिया है। उसके बाद बाकी ऑप्शन जो है ये नेक्स्ट पेज में है, सरीसृप दिया है, पक्षी दिया है, स्तनपायी दिया है। तो आपको यहाँ पे तीन, चार और पाँच ये जो है आपको क्या देखने को मिलेंगे, कशेरुकी आपको देखने को मिलेंगे। तो अभी वर्टिब्रेटा नॉन वर्टिब्रेटा आपको बताया जा रहा था, तो उससे आप इसको छांट सकते हैं। आगे यहाँ पे दिया गया है आपका, यहाँ पे प्लांटी जगत की शारीरिक जटिलताओं के आधार पर पांच वर्गों में बांटा गया, निम्नलिखित में कौन से इस वर्ग में सम्मिलित नहीं है? ऐसा करके यहाँ पे प्लांट में अगर आप बांटिएगा तो देखने के, तो मोलास्का जो है वो प्लांट का नहीं है बल्कि जंतु का हिस्सा है, पॉरीफेरा भी जंतु का हिस्सा है, नेमोटेडा भी आपका जंतु का हिस्सा है, जिम्नोस्पर्म और थाइलाफाइटा जो होता है वो आपका पादप का हिस्सा हो जाता है। तो एक और दो यहाँ पे, एक और दो ऑप्शन ही नहीं है। एक मिनट क्वेश्चन फिर से, अच्छा नहीं है पूछा गया ना, सॉरी माफ़ कीजिएगा, नहीं है, सॉरी पादप नहीं है, तो पादप में तीन चार और पाँच क्या होंगे, नहीं है, ऑप्शन सी, सॉरी माफ़ कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 120 जो है वो फंजाई के बारे में पूछा गया है कि संदर्भ कथनों पर विचार कीजिए। इस जगत के जीव मृतजीवी होते हैं, यानी कि मृतजीवी लोगों को वो भोजन प्राप्त करते हैं मृत लोगों से। जब इस जगत की कुछ प्रजातियां साइनोबैक्टीरिया के साथ सहजीवी संबंध दर्शाती है, ये भी बिल्कुल सही है क्योंकि खाद्य पदार्थ खुद बनाते नहीं है। फंजाई में उपस्थित कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है, ये भी सही है। तो इस तरह से ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। तो इस तरह से आज जो है हम लोग 120 क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व किए। आने वाले टेस्ट में हम लोग नेक्स्ट टेस्ट में 180 क्वेश्चन को सॉल्व करें, सॉल्व करेंगे। उम्मीद करते हैं चूँकि 180 क्वेश्चन है तो उसको एक ही वीडियो में बताना थोड़ा सा तो संभव नहीं होगा या ठीक नहीं रहेगा, उसको दो वीडियो में हम लोग लेके चलेंगे। फिर टेस्ट थ्री होगा, उसमें हम लोग डेढ़ सौ क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करेंगे और इस तरह से आपका टेस्ट थ्री के बाद आपका पूरा Biology जो है वो खत्म हो जाएगा। साढ़े चार सौ क्वेश्चन जो है वहाँ पे हम लोग सॉल्व कर लेंगे। अगर टाइम बचेगा तो उसके बाद कंप्लीट SCIENCE का, जिसमें फिजिक्स CHEMISTRY Biology तीनों का क्वेश्चन रहेगा, उसको भी हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।